हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
Reliance Power Limited, वैसे आप जानते ही हैं अनिल अंबानी की ज़्यादातर कंपनी लॉस में चल रही हैं। इसी बीच ये अपने कर्ज के बोझ को कम करने में लगे हैं। रिसेंट न्यूज़ के अकॉर्डिंग रिलायंस पावर के बोर्ड ने रिलायंस इंफ्रा कंपनी को 59 करोड़ प्रीफरेंशियल शेयर और 73 करोड़ वारंट जारी करने का डिसीजन लिया है। एक्सचेंज को इन्फॉर्म करते हुए बताया कि रिलायंस पावर के डेट में करीब 1300 करोड़ की कमी आएगी या हम कह सकते हैं कि डेट बर्डन को कम किया जाएगा। फाइनेंशियल ईयर 21-22 में रिलायंस पावर का टोटल डेट 3200 करोड़ से कम हो जाएगा। शेयर का करंट मार्केट प्राइस 13.75, बुक वैल्यू 43.7, जबकि स्टॉक फिलहाल 0.31 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से, जो प्रोस के अंडर आता है। मार्च एंड क्वार्टर में कंपनी को 73 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। इसी क्वार्टर में कंपनी एक्सपेंसेस भी काफी कम रहे, सिर्फ 800 करोड़ के। अनिल अंबानी की कंपनीज को ज्यादातर प्रॉब्लम सिर्फ डेट बर्डन के रीजन से फेस करनी पड़ रही है। मार्च 2021 फाइनेंशियल रिजल्ट्स में 229 करोड़ का प्रॉफिट हुआ कंपनी को। बाकी प्रोमोटर्स की होल्डिंग एक साल के अंदर 19.29% से कम होकर 9.06% रह गई। शेयर प्लेजिंग 17.91% है। वहीं डीआईआई में एलआईसी ऑफ इंडिया की 3.66% होल्डिंग्स देखने को मिली। म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स आपके सामने है। 52 वीक रेंज में शेयर फिलहाल हाई पर ट्रेड करता दिखा, लो 2.40 रहा। कंपनी के पास 4000 करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी पड़ा हुआ है। इस कंपनी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम डेट बर्डन ही मानता हूं मैं, जिस पर कंपनी लगातार काम भी कर रही है इसको कम करने के लिए। जब आप बैलेंस शीट को देखेंगे तो बोरोइंग्स मार्च एंड 2020 में 28,800 करोड़ की थी, जबकि मार्च 2021 में बोरोइंग्स कम होकर 20,600 करोड़ की रह गई। देखो, एक पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको पॉजिटिव पॉइंट मान सकते हैं लास्ट क्वार्टर कंपैरिजन से, बाकी करंट सिनेरियो से नहीं। रिजर्व एंड सरप्लस भी हमें बढ़ता हुआ नजर आया। बाकी एसेट्स का कम होना सिर्फ एक ही तरफ इशारा करता है, डेट बर्डन को कम करना। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए कहीं ना कहीं बेनिफिशियल जरूर रहेगी। बाकी शेयर की परफॉर्मेंस को देखकर हम कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सबसे जरूरी काम कंपनी को अपने कर्ज के बोझ को कम करना है। नेक्स्ट 2 से 3 क्वार्टर अच्छा निकाल दे कंपनी और डेट बर्डन पर रेगुलर काम करे तो फिर बात ही कुछ और होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.